नमस्कार, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पे। रोहिलखंड यूनिवर्सिटी से बीएड कर रहे हैं, BEd 1st year में है या फिर सेकेंड ईयर में है, तो आज का अपडेट आपको पता ही होगा। आज था BEd 1st year का पेपर, जो कि था लर्निंग एंड टीचिंग का BEd 1st year का पेपर था। बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट मैसेज मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ दोनों बच्चों को, चाहे वो BEd 1st year का हो या फिर वो BEd 2nd year का हो, क्योंकि आप सभी को पता ही है आज शाम को पेपर ख़त्म हुआ है लर्निंग एंड टीचिंग का, जो कि BEd 1st year का था। और पेपर की अगर बात की जाए तो पेपर एकदम बकवास आया है, जो कि बच्चों का कहना है, और बिल्कुल सही बात भी है कि पेपर सच में बकवास आया। पेपर ना तो आपका विद्या के क्वेश्चन बैंक से आया और ना ही आपका सूर्या के क्वेश्चन बैंक से आपको क्वेश्चन आपको देखने को मिले हैं, ठीक है। तो पेपर हम टोटली बिल्कुल बकवास कहेंगे, जिससे बच्चे काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। तो वही मैं बताने वाला हूँ कि ऐसी सिचुएशन में अगर आपका पेपर ऐसा आए कि आपको कुछ भी ना पता हो तो ऐसी सिचुएशन को आप कैसे डील करेंगे, वो सारी बात इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ। देखो, BEd 1st year के साथ तो ये हो गया है आज, तो सेकेंड ईयर के साथ भी ऐसा हो सकता है। और सही सच बताऊँ तो कोई ना कोई पेपर हर साल ऐसा ज़रूर आता है, ये हंड्रेड परसेंट बात है। हर साल कोई ना कोई ना कोई ना कोई पेपर, चाहे वो BEd 1st year का हो या फिर सेकंड ईयर का हो, कोई ना कोई पेपर आता है। आज BEd 1st year के साथ हुआ है, कल BEd 2nd year के साथ भी हो सकता है। तो इस सिचुएशन को आप कैसे डील करेंगे, इस वीडियो में मैं यही बात करने वाला हूँ। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैसेज रहेगा BEd 1st year के लिए और सेकंड ईयर के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि उनका अभी तक पेपर ऐसा नहीं आया है और हो सकता है आने वाला पेपर कोई उनका ऐसा उनको देखने को मिले जो कि आउट ऑफ सिलेबस कह सकते हो उसको, या फिर ऐसा हो पेपर कि आपने क्वेश्चन वो पढ़े ही ना हो, है ना। सारा पेपर आपको बनाकर लिखना पड़े, ऐसा पेपर बिल्कुल आता है और हर साल एक पेपर जरूर आता है, ठीक है। तो चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें। कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आपकी रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की BEd 1st year सेकंड ईयर की बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। और देखो, घबराने वाली बात नहीं है, सारी बात करूंगा, एक एक डाउट को क्लियर करूंगा और ये भी बात करूंगा क्यों मैं आप लोगों को कहता हूँ कि हाँ पेज भरो, क्यों मैं आप लोगों को कहता हूँ कि हाँ पेज भरने ज़रूरी है। बहुत बच्चे पूछते हैं कि सर क्या पेज भरने ज़रूरी हैं, है ना। बहुत बच्चे ये कह, मतलब ऐसे एटीट्यूड में पूछते हैं क्या सर पेज भरने जरूरी है, और कुछ बच्चों को तो ऐसा रिप्लाई होता है कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होता, पेज भरने ज़रूरी नहीं होते, कंटेंट आपका अच्छा होना चाहिए, बस फिर नंबर मिल जाएंगे, है ना। तो वही सारी बात मैं इस डाउट में आपके क्लियर करूँगा कि ऐसी सिचुएशन में क्या काम आएगा, आपका कंटेंट काम आएगा या आपका पेज भरने की ट्रिक आपके काम आएगी, है ना। तो वो सारी चीज़ मैं बात करने वाला हूँ। पहले बात करते हैं आपके पेपर की, जो कि लर्निंग एंड टीचिंग का रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा ब्लर है, तो ऐसे कुछ आपके क्वेश्चन आए थे, आपको तो पता ही होगा कि आप क्योंकि आप पेपर दे के आए हैं, है ना। यहाँ पर अधिगम वक्र के बारे में इन्होंने पूछा है, अधिगम वक्र के बारे में आपको लॉन्ग क्वेश्चन में आपको बताना था। नेक्स्ट आपका आया था यहाँ पर देखो आपका सहकारी अधिगम, है ना। सहकारी अधिगम के अधिगम के बारे में पूछा था। देखो नहीं पढ़ा है कोई दिक्कत नहीं है, सहकारी अधिगम यानी कि कोऑपरेटिव लर्निंग, कोऑपरेटिव लर्निंग यानी कि साथ रह के सीखना, है ना। साथ रह के कैसे सीख सकते हैं, क्लास में खूब सारे बच्चे होते हैं, वो एक दूसरे से कुछ ना कुछ तो सीखते ही हैं, तो उसके बारे में आपको यहाँ पर शॉर्ट नोट में आपको बताना था कोऑपरेटिव लर्निंग के बारे में कि बच्चे भी तो बच्चा से सीखता है, ऐसा नहीं है कि टीचर से ही बच्चा सीख रहा है, बच्चे से भी बच्चा सीखता है, ठीक है ना। उसके बारे में यहाँ पर आपको बताना था। एक शिक्षक किस प्रकार छात्रों को कक्षा परिस्थितियों में अभिप्रेरित कर, यानी आप अगर टीचर हैं, जब भी पेपर करो अपने आप को टीचर मान के करो, है ना। जब भी पेपर करो अपने आप को टीचर मान के करो, पहली बात तो ये, अपने आप को टीचर समझो वहाँ पर और उस हिसाब से अपना आंसर लिखना स्टार्ट करो, है ना। मान लो अगर आप टीचर हैं तो आप क्लास में बच्चों को कैसे मोटिवेट करेंगे, अभिप्रेरित का मतलब मोटिवेट ही है, तो कैसे मोटिवेशन देंगे आप बच्चों को, बातों से, है ना, काम से, कुछ भी खेल करा के, कुछ भी, है ना, कुछ भी, है ना, कोई काम करके कुछ भी आप मोटिवेशन कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें होती है बताने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट जो आपका आया था सूचना ज्ञान सूचना ज्ञान विश्वास और सत्य में अंतर, है ना। यहाँ पर आपको बताना था इन्फॉर्मेशन और ज्ञान और विश्वास और सत्य में अंतर बताना था। तो चारों चीज़ें आपके अलग अलग है, तो यहाँ पर आप इसको बनाकर लिख सकते थे। नेक्स्ट पेपर, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि शिक्षण में, शिक्षण से आप क्या समझते हैं, शिक्षण के विभिन्न प्रारूपों का संक्षेप में वर्णन कीजिए, है ना। तो शिक्षण यानी कि टीचिंग के बारे में आपको बताना था कि आप क्या समझते हैं टीचिंग। टीचिंग वही है जो भाई ज्ञान प्राप्त है ना, जो भी ज्ञान दे दे, किसी भी ज्ञान प्राप्त करना ही क्या है, एक टीचिंग है, सीखना है, है ना, वही हम कह सकते हैं। और शिक्षण, इसके टीचिंग के विभिन्न रूप, टीचिंग टीचिंग के बहुत सारे विभिन्न रूप हो चुके हैं। ऑफलाइन आप देख सकते हो, ऑनलाइन टीचिंग भी हो रही है ना, खेल खेल में टीचिंग हो रही है, तो बहुत सारे रूप होते हैं टीचिंग के, है ना। तो यहाँ पर आप ये सब बनाकर लिख सकते थे, ठीक है। कुछ क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर देखो गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत आ गया, और यहाँ पर नेतृत्व गति की, की से आप क्या समझते हैं ये सब, और शिक्षण के स्तर से आप क्या समझते हैं, और ये शिक्षण के विभिन्न स्तरों को बताइए, है ना। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर थोड़ा ब्लर है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। सारे पेपर तो वैसे आप देख आए हैं, तो आपने सारे क्वेश्चन आपने देखे होंगे, ठीक है ना। तो ये था आज का पेपर जो कि लर्निंग एंड टीचिंग का था। अब बात करते हैं वो इंपॉर्टेंट मैसेज की जो मैं इस वीडियो में आप लोगों को देने वाला हूँ, वो चाहे BEd 1st ईयर का हो या फिर वो BEd 2nd ईयर का बच्चा हो। देखो देखो हर साल हर साल ऐसा पेपर एक ज़रूर आता है जिसमें बच्चों का, जो इसमें बच्चों की शक्ल ऐसी हो जाती है, ठीक है ना, जिसमें बच्चों की शक्ल ऐसी हो जाती है। हमारे टाइम पर भी आया था, मैं बता देता हूँ सबसे पहले। देखो हमारे टाइम पर भी आया था ऐसा पेपर कि जिसमें हमारी सबकी शक्ल ऐसी हो गई थी, ठीक है, हमारी सबकी शक्ल ऐसी हो गई थी। वो हमारा आया था असेसमेंट फॉर लर्निंग का, ठीक है। असेसमेंट फॉर लर्निंग का पेपर हमारा ऐसा था कि जैसे वो पेपर खुला और हम सब एक दूसरे की शक्ल देख रहे थे, हम सब उस टाइम जैसे पेपर खुला और हम सब एक दूसरे की शक्ल देख रहे थे, और पेपर सच में इतना बेकार था कि सारा का सारा पेपर बनाकर ही करना पड़ा, ठीक है ना, सारा का सारा पेपर बनाकर ही करना पड़ा था। कुछ भी किसी को, पूरी क्लास को कुछ भी नहीं आता था। और पेपर आधा घंटे बाद फिर हमने स्टार्ट किया। पहले तो सोचा सबने, अब सब एक दूसरे की शक्ल ही देख रहे थे, तो आधे घंटे बाद फिर लिखना स्टार्ट किया कि भाई चलो लिखो, कुछ नहीं कर सकते, कोई ऑप्शन नहीं है, लिखना तो पड़ेगा ही, है ना। तो ये सिचुएशन ऐसे पेपर में हो जाती है, ठीक है ना। BEd 1st ईयर के साथ तो हो चुकी है, और हो सकता है कि आगे आने ना हो वैसे तो BEd सेकंड, लेकिन होती ज़रूर है, एक पेपर ज़रूर आता है, ठीक है ना। तो आज भी आपके साथ कुछ ऐसा ही हुआ होगा कि जैसे आपका पेपर खुला होगा तो आप मतलब थोड़ी देर के लिए शांत रह गए होंगे कि ये क्या है, है ना। तो ऐसा होता है, है ना। कमेंट करके बताना कि आपके साथ क्या ऐसा ही हुआ है, है ना। लेकिन फिर भी फिर थोड़ा मतलब अंदर साहब गहरी सांस लेते हैं और फिर करना स्टार्ट करते हैं कि हाँ करना ही है, कोई दिक्कत तो नहीं है ना। तो मैं क्यों कहता हूँ कि हाँ भाई पेज भरो। अब सबसे बड़ी बात मैं क्यों कहता हूँ पेज भरो, पेज मैं इसलिए कहता हूँ पेज भरना आपको आना चाहिए, ठीक है ना। पेज भरने वाली जो ट्रिक्स हैं वो आपको आनी चाहिए। क्यों आनी चाहिए? ऐसी सिचुएशन के लिए। ऐसी सिचुएशन जब आपका पेपर कुछ ऐसा आ जाए, ऐसी सिचुएशन के लिए आपको पेज भरना आना चाहिए। ज़्यादा कंटेंट वाला, मतलब ज़्यादा अच्छा लिखता हूँ मैं या मैं ज़्यादा अच्छी लिखती हूँ, ये कभी कभार चलता है, ठीक है ना। मैं गैस पेपर बना के आपको बता दूँ, मैं गैस पेपर आपको बता दूँ, है ना, और वो गैस पेपर आपका आ जाए और आप उसको करिए, तो उसमें कोई ज़्यादा वो बड़ी बात नहीं है। मैंने बता दिया वो क्वेश्चन आ गए, वो आप करिए, वो ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। बात बड़ी वो है कि ऐसा पेपर आ जाए जिसमें आप सब इक्वल हो। गैस पेपर में जो बच्चा पढ़ के गया वो आ गया, उसने कर दिया, लेकिन ऐसे पेपर में आप सब क्या हैं, आप सब यहाँ पर इक्वल हैं। ऐसे पेपर में सारे के सारे बच्चे इक्वल होते हैं और बात वही जीतता वही है जिसको बनाकर लिखना आता है, जिसको पेपर बनाकर लिखना आता है, जिसको पेज भरने आते हैं, वही ऐसे पेपर में जीतता है। इसलिए मैं कहता हूँ कि पेज भरना आपको आना चाहिए, ठीक है ना। यहाँ पर कंटेंट धरा रह जाता है। मुझे आज बताओ कि आज जो बच्चा करके आया है, क्या आपको भरोसा है कि हाँ मैं जो कंटेंट लिख के आई हूँ या जो मैं कंटेंट लिख के आया हूँ क्या वो बिल्कुल सही है, वो हंड्रेड परसेंट सही है? आज सबके सब बना के करके आए होंगे, है ना, आज सबके सब बना के करके आए होंगे और जिसने ज़्यादा पेज भरे हैं आज वही इस मैच को जीतेगा, ठीक है ना। जिसने ज़्यादा पेज भरे हैं आज वही इस वाले मैच को जीतेगा। तो इसलिए मैं कहता हूँ पेज भरने की ट्रिक भी आपको आनी चाहिए, जो कि इस सिचुएशन में काम करती है, क्योंकि एक पेपर ज़रूर ऐसा आता है, चाहे वो BEd 1st ईयर का हो या फिर वो सेकंड ईयर का हो, एक पेपर हंड्रेड परसेंट ऐसा आता है जिसमें सबकी रोनी निकल जाती है, ठीक है ना। तो ऐसे ही इस सिचुएशन के लिए तैयार रहना चाहिए। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि पेज भरने की ट्रिक आपको आनी चाहिए, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, अब फोकस, फोकस क्या करना है। देखो एक चीज़ ध्यान रखना, पेपर चाहे कैसा भी हो, आपकी कॉपी है, आपने भर दिया है ना, आपके तीन घंटे हो गए पूरे, आपकी कॉपी आपके टीचर के पास चली गई, आपकी कॉपी आपके टीचर के पास चली गई, फिर उस पेपर को भूल जाओ, कैसा हुआ है, कैसा अच्छा हुआ है या बेकार हुआ है, जैसे आपकी कॉपी टीचर के पास गई उसको भूल जाओ और नेक्स्ट पर फोकस करो, नेक्स्ट पेपर पर फोकस करो। ये सबसे बड़ी बात। अगर आप उस पेपर को ही बैठे रहोगे, घर पे आके देखोगे यार कैसा हुआ कैसा हुआ, टेंशन लोगे तो आगे वाले की तैयारी नहीं कर पाओगे, पहली बात तो ये, ठीक है ना। तो बिल्कुल भूल जाओ, आपके पास चली गई कॉपी, आप अब कुछ चेंज नहीं कर सकते। सभी बच्चों को कहूँगा आप कुछ चेंज नहीं कर सकते क्योंकि आपकी कॉपी चली गई, जो आपने लिख दिया लिख दिया अब, ठीक है ना। जो एफर्ट करने थे आपको उस तीन घंटे में करने थे उस टाइम पे, ठीक है ना, अब आप कर चुके हैं, आप उसको चेंज नहीं कर सकते, फोकस करो नेक्स्ट पर, है ना। तो हर पेपर में ये आपकी सोच होनी चाहिए, जैसे आपकी कॉपी गई तीन घंटे हुए तो आपका फोकस नेक्स्ट पेपर पर होना चाहिए, ठीक है ना। और ये मैं कहता हूँ कि पेज भरने तो आने ही चाहिए आपको, ठीक है, पेज भरने आपको आने ही चाहिए।
तो ये मैं कहता हूँ कि पेज भरने की ट्रिक आपको आनी चाहिए, वो इस सिचुएशन में बहुत ज़्यादा काम देती है, इस सिचुएशन में बहुत ज़्यादा काम देती है, ठीक है ना। तो इसलिए पेज भरने पे फोकस आपका होना चाहिए, ठीक है ना। और गैस पेपर अगर मेरा फंस जाए तो, तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर ऐसे एक दो पेपर ऐसा आता है तो उसके लिए भी आप तैयार रहने चाहिए। मान लीजिए देखो अब इंडिया के मैच थे, है ना, इंडिया का मैच था, आपको पता ही है, है ना, मतलब यार गैस पेपर मैंने बता दिया, उसमें से क्वेश्चन आएगा, आपने कर लिया वो, है ना। और इंडिया का मैच था, जैसे आप सभी को पता ही है, इंडिया जो मतलब छोटे मैच थे, है ना, जो छोटे मैच थे उसमें क्या है, इंडिया अच्छा खेली, लेकिन जब सेमीफाइनल हुआ, जब सेमीफाइनल हुआ किसके साथ, श्रीलंका के साथ, है ना, जब श्रीलंका के साथ सेमीफाइनल हुआ तब क्या हुआ, तब हार गए ना, तब हार गए, है ना। और फिर बाद में जो अफगानिस्तान के साथ मैच हुआ इंडिया का, फिर फिर उसमें क्या करा विराट कोहली ने, फिर उसमें विराट कोहली ने क्या करा, 112 रन मारे, है ना। तो इस 112 रन का मैं क्या करूँ, कद्दू करूँ इस 112 रन का अब, है, मतलब जहाँ तुम्हें अच्छा खेलना था वहाँ तो तुम अच्छा नहीं खेले, है ना। लेकिन और फिर उसके बाद जो मैच है छोटे मोटे उसमें तुम 112, अरे उसमें तू मेरे सामने भाई 500 मार ले, मैं क्या करूँगा उसका, है ना, तुम्हें तू मेरे लिए 500 मार, क्या करूँगा मैं ऐसे रन का, है ना, 112 मारे क्या करूँ मैं उसका, है ना। जहाँ खेलना था वहाँ तो नहीं खेले ना। तो वही है जो आज का आपका पेपर आया है, आज का आपका पेपर आया है, आज के पेपर में आप सब इक्वल थे, है ना। आज का पेपर आप सबके लिए इक्वल था, हार्ड था सभी के लिए, सभी के लिए पेपर बराबर था, ठीक है ना। तो जीतेगा कौन, सबसे बड़ी बात है जीतेगा कौन, जिसको पेज भरने आते होंगे, पहली बात तो ये, जिसको पेज भरने आते होंगे, जिसको बनाकर लिखना आता होगा आज के पेपर में वही जीतेगा। तो इसलिए मैं कहता हूँ भाई पेज भरने ज़रूरी हैं और पेज भरने की ट्रिक आपको आनी चाहिए, जो कि आपको ऐसी सिचुएशन में डील करने को सिखाएगी, है ना। तो वही है, यही इंपॉर्टेंट मैसेज था सभी के लिए, BEd first year second year वालों के लिए। और एक इंपॉर्टेंट मैसेज यही था कि फोकस करो एकदम नेक्स्ट पेपर पर, ठीक है ना। उस पेपर को भूल जाओ कैसा हुआ है कैसा नहीं, पहाड़ में जाए, है ना। तो नेक्स्ट पेपर पर फोकस करो और अपना ध्यान अगले नेक्स्ट पेपर पर लगाओ, ठीक है। तो चलिए ऑल द बेस्ट सभी को, सभी बच्चों को ऑल द बेस्ट. और ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है इसकी, अब हो गया है तो हो गया है। बाकी अपने पेज बता देना मुझे कमेंट में, है ना, कितने कितने पेज आप भर के आए हैं, तो थोड़ा आइडिया लग जाएगा, ठीक है ना। कैसा भी लिखा है देखो, अब कंटेंट अब मैटर नहीं करता है कि किसने अच्छा लिखा है किसने नहीं, मुझे पता है सबने कहानी ही लिखी होगी, है ना, मुझे पता है सबने बनाकर ही लिखा है, और जब बनाकर लिखता है इंसान इतना अच्छा नहीं लिखता है, ठीक है ना। तो सबने कंटेंट तो सबका बेकार ही होगा, तो है ना, बस अब डिपेंड करता है पेज आपने कितने भरे हैं, ठीक है ना। तो अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहेगा, खुश रहेगा। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आता रहे। और घबराने की बात नहीं है बिल्कुल भी, अब जितने भी पेपर आएंगे आपके ठीक आएंगे, क्योंकि एक पेपर सिर्फ ऐसा आता है हर साल, BEd 1st ईयर में भी और सेकंड ईयर में भी। फर्स्ट ईयर के साथ तो हो गया है आज, और सेकंड ईयर के साथ तो हो, होगा, जरूर होगा, एक पेपर जरूर आएगा, ठीक है ना। तो इसलिए कह रहा हूँ इस सिचुएशन के लिए तैयार रहना है, पेज भरने आपको आने चाहिए, ठीक है। अपना ध्यान रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा। और आने वाली वीडियो गैस पेपर की बिल्कुल भी नहीं छोड़ने हैं। और सेकंड ईयर के लिए एक और मैसेज मैं दे देता हूँ सेकंड ईयर वाले बच्चों के लिए।
ये बहुत, क्योंकि बहुत ज़्यादा कमेंट आ रही है असेसमेंट फॉर लर्निंग के लिए, है ना। असेसमेंट फॉर लर्निंग के बता दो सर, और कौन कौन से रहा हैं आपके असेसमेंट, नॉलेज, नॉलेज और करिकुलम के तो हो गया है, है ना। असेसमेंट फॉर लर्निंग का रह रहा है और आपका इंक्लूसिव का रह रहा है, इंक्लूसिव का रह रहा है और आपका इन्वायरमेंट का रह रहा है। तो असेसमेंट फॉर लर्निंग का मैं आज बता दूंगा, टेंशन मत लो, बहुत ज़्यादा कमेंट आ रही हैं बच्चों की। असेसमेंट फॉर लर्निंग का पेपर आज का BEd 2nd Year का अभी आ जाएगा थोड़ी देर में, है ना। और इंक्लूसिव एजुकेशन का आपका कल और इन्वायरमेंट का भी आपका कल आ जाएगा, तो कल तक आपका सारा कंप्लीट हो जाएगा ना, तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है। और इनका रहता फर्स्ट ईयर वालों का रहता है पैडागोजी के, पैडागोजी के रहते हैं इनके हिंदी रहता है और कॉमर्स रहता है ना। हिंदी और कॉमर्स कल मॉर्निंग में आपको मिल जाएगा, टेंशन मत लो फर्स्ट ईयर वालों, ठीक है ना। और फिर आपका बाद में रहता है वो ड्रामा वाला, है ना, फिर आपका ड्रामा वाला रहता है वो आपको भी हो सके तो मैं कल ही दे दूंगा ड्रामा वाला भी, है ना, तो आपका भी कल तक कंप्लीट हो जाएगा। तो टेंशन मत लो, गेस पेपर के कब आएंगे कब नहीं, गेस पेपर आ जाएंगे टाइम से, अपना तैयारी करते रहो, पढ़ते रहो, ठीक है ना। ऑल द बेस्ट सभी को, ध्यान रखना और टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है ना। ए टेंशन, टेंशन नहीं लेनी है ना, टेंशन के लात मारो एकदम से और खुश रहो, अगले पेपर के लिए फोकस करो। धन्यवाद, थैंक यू, नमस्ते, टाटा, बाय बाय।